नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल Acharya jagendra Mishra में। आज हम बात करेंगे आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल के बारे में, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। 24 मई 2021 सोमवार का दिन है और वैशाख शुक्ल पक्ष त्रयोदशी तिथि है और नक्षत्र है आज चित्रा। अभिजीत मुहूर्त की अगर बात करें तो यह दोपहर ग्यारह बज के बयालीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बज के पैंतालीस मिनट तक रहेगा। आज के सूर्योदय सुबह पाँच बजकर उनतीस मिनट पे और चंद्रमा गोचर कर रहे हैं तुला राशि पर। आज का जो अशुभ समय होगा वह होगा शाम चार बजकर इकतालीस मिनट से लेकर शाम सात बजकर तीन मिनट तक रहेगा। इस अशुभ समय में कोई भी शुभ और नई कार्य की शुरुआत ना करें, नहीं तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल की, और यह प्रोडक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। मिथुन राशि के जातकों आज बड़ी अच्छी खुशखबरी प्राप्त होगी। आज आपके करियर की जो शुरुआत होगी शानदार रहने वाली है। आज कुछ ऐसे मामले हो सकते हैं जो काफ़ी समय से पेंडिंग थे, उन कामों को मिथुन राशि के जातकों पूरा करने की कोशिश करेंगे। यानी कि जो पेंडिंग रुके हुए अटके हुए काम थे उन सभी कामों को आज प्रयास करेंगे पूरा करने के लिए। ये काफ़ी ज़्यादा आपके लिए अच्छा रहेगा। और आज नौकरी में आज आपको लाभदायक स्थितियां देखने को मिलेगी। पारिवारिक जीवन भी बेहतर रहेगा। परिवार के सदस्यों के साथ घूमने फिरने का, परिवार के सदस्यों के साथ आज यानी कि चहलकदमी हो सकती है, उनके साथ ज़्यादा से ज़्यादा इंजॉय करते हुए नजर आएंगे। उनके साथ काफ़ी खुश मिजाज में रहेंगे, क्योंकि एक तो देखिए वैसे भी बाहर आने जाने में ज़्यादा परेशानी हो रही है, तो इसलिए आज घर पर ही रहकर कुछ ना कुछ नया सीखने की कोशिश करेंगे घर परिवार के साथ। मिथुन राशि के को आज आपके घर में जो अविवाहित है, सिंगल जातक है, उनके विवाह यानी शुभ कुछ मंगल कार्य हो सकते हैं, शुभ कार्यक्रम हो सकते हैं, मांगलिक कार्यक्रम हो सकते हैं, या फिर धार्मिक कार्यक्रमों का एक सूक्ष्म रूप से आयोजन कर सकते हैं। ज़्यादा भीड़भाड़ करने की कोई आवश्यकता नहीं रहेगी मिथुन राशि के जातकों, क्योंकि अभी समस्याएं चल रही है और वैसे भी बाहर घूमने फिरने से बचना होगा। सेहत को लेकर जो परेशानी थी, अब वो परेशानी, वो डर और वो भय अब धीरे धीरे जाता हुआ नजर आएगा मिथुन राशि के जातकों। और आज आप दूसरों की मदद कर सकते हैं। आज आप कुछ ऐसे समस्याएं हो सकते हैं जो काफ़ी समय से नहीं सुलझा पा रहे थे, उन्हें सुलझाने की कोशिश करेंगे। सामाजिक और वित्तीय जिम्मेदारियों से आज आपको काफ़ी ज़्यादा यानी कि लाभ प्राप्त होगा। और हालांकि आज आपके किसी भी काम पर जल्दबाजी ना करें। और देखिए कुछ ऐसे समस्याएं थे जो स्थायी समाधान नहीं मिल पा रहे थे, तो मिथुन राशि के को आज स्थायी समस्याओं का समाधान मिल पाएगा। आज आपको धैर्य से काम लेना होगा और आज आप किसी भी कार्य का आरंभ करते हैं तो काफ़ी अच्छा रहेगा और कुछ अलग हटकर करना चाहते हैं आज मिथुन राशि के आपको। और जैसे कि जैसे हो सकता है आप खुद का ए, ख्याल तो रखेंगे ही सेहत में, लेकिन कुछ लोगों की मदद करेंगे, आर्थिक रूप से मदद कर सकते हैं मिथुन राशि के आपको। कैरियर में उच्च अधिकारियों का सपोर्ट मिलेगा, जो आपके साथ काम करने वाले हैं उनका सपोर्ट मिलेगा। और आज आपके कैरियर के बारे में और ज़्यादा बात करें तो वैसे देखिए काम पर फोकस बना हुआ है, काम पर फोकस बनाए रखने की जरूरत भी होगी मिथुन राशि के आपको। दूसरी तरफ आज आपको थोड़ा सा संभल के भी रहना होगा। जरूरत से ज़्यादा किसी पर भरोसा करने से आपको दो बार सोचना होगा मिथुन राशि के जातकों। और जो स्टूडेंट हैं, मास्टर डिग्री मास्टर डिग्री ले रहे हैं, उनके लिए मन चाहे रिजल्ट परिणाम मिलने की संभावना बनी हुई है। लेकिन मेहनत तो करनी पड़ेगी, फोकस पढ़ाई पे बनाए रखिए, किसी भी तरह की कोई ढिलवाई ना करें। अगर आप आज पढ़ेंगे और जो पढ़ेंगे, हालांकि लिखा हुआ पढ़ा हुआ याद भी रहेगा, लेकिन फिर भी मेहनत तो करनी पड़ेगी। लेकिन जो बिजनेसमैन हैं, आज के दिन काफ़ी अच्छा रहेगा, लाभ हो सकता है, लाभ की प्राप्ति होगी, जैसे लॉटरी सट्टा से हो सकता है, या फिर मिथुन राशि के को आज आकस्मिक रूप से धन का लाभ हो रहा है। कहीं पर अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं, निवेश करना चाहते हैं, तो निश्चित तौर पे आज आपको लाभ होगा। रुका हुआ फंसा हुआ धन भी प्राप्त होगा। कुछ ऐसे कार्य हो सकते हैं मिथुन राशि के तो जो काफ़ी समय से, जैसे कि हमने कहा कि नहीं हो रहे थे, उन कामों को पूरा करने की कोशिश करेंगे। साझेदारी में बिजनेस व्यापार कर रहे उसमें भी लाभ होगा। कुछ नयापन देखने को मिलेगा आज के दिन। और ऐसे लोगों से दूर रहिए जो कम समय में ज़्यादा पैसा कमाने की राय दें आपको मिथुन राशि के जातकों, यानी कि ज़्यादा आप दूसरों पर भरोसा न करें। अगर आपको लॉटरी सट्टा में पैसा लगाना है तो खुद कर लगाइए, खासकर शेयर मार्केट में पहले से लगाए हुए हैं तो लाभ जरूर होगा। और आज अगर मान लीजिए ज़मीन प्रॉपर्टी में आपने पहले से लगाया हुआ है तो ज़मीन प्रॉपर्टी बेच सकते हैं, उससे आपको लाभ की स्थिति बनी रहेगी मिथुन राशि के जातकों, जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी रहने वाली है। खासकर अगर आप रियल एस्टेट या कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं तो लाभ होगा। कपड़े के व्यापारी हैं या फिर आप किराने के स्टोर हैं या फिर मेडिकल से संबंधित आपने या फिर सोने चांदी के व्यापारी हैं तो लाभ धीरे धीरे बढ़ता हुआ नजर आएगा। संपत्ति प्रॉपर्टी में फायदा होता हुआ नजर आएगा मिथुन राशि के जातकों। वैसे तो देखिए सुख साधनों और मनोरंजन के नाम पर आप खर्च भी कर सकते हैं, लेकिन कहीं पर भी किसी को उधार लेने देने से बचना होगा और किसी पर भरोसा ना करें आज के दिन कहीं पर भी। हालांकि शेयर मार्केट वगैरह में हमने पहले ही किया कि अगर आपने पहले से निवेश किया हुआ है तो निश्चित तौर पे आपको लाभ जरूर होता हुआ दिखाई देगा। आज आपके यानी कि कुछ शारीरिक परेशानियां देखने को मिल सकती है, जैसे गैस, बदहजमी वगैरह या फिर पेट का खराब होना, या फिर हो सकता है बाहर की चीज़ें बिल्कुल ना खाएं, घर के ही खाएं तो सेहत में भी सुधार देखने को मिलेगा। हालांकि सेहत में कोई खास परेशानी नहीं रहेगी। साथ ही अगर हम बात करें आपके दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन में खुशियां रहेंगी, एक दूसरे का प्यार बना हुआ है, एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और कंधे से कंधे मिलाकर चल रहे हैं, यानी कि जीवन साथी का भरपूर सहयोग और प्यार दोनों मिल रहा है। संतान संबंधी बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। संतान को लेकर जो परेशानियां थी वो दूर होंगी और बड़ी खुशखबरी प्राप्त होगी संतान के रूप में, या फिर प्लानिंग कर सकते हैं। प्रेम जीवन में भी काफ़ी ज़्यादा नज़दीकियां बढ़ेंगी। प्रेम जीवन में यानी कि बहुत अच्छी स्थितियां रहने वाली है। और जो अभी तक मिठास नहीं थी आपके प्रेम जीवन में, वो उसमें मिठास देखने को मिथुन राशि के को मिलती नजर आएगी। और कुछ गिफ्ट या उपहार देने की सोच सकते हैं। एक दूसरे के साथ ज़्यादा से ज़्यादा समय बिताते हुए नजर आएंगे। पढ़ाई लिखाई पर स्टूडेंट विद्यार्थियों को फोकस बनाए रखने की आवश्यकता होगी। साथ ही इस समय अगर कोई काम दोस्तों की वजह से यानी पूरा नहीं हो पा रहा था तो हालांकि दोस्तों का सहयोग प्राप्त होगा। और विदेश में जो है मिथुन राशि के जातक, उनके लिए भी बहुत अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। विदेश से कोई शुभ सूचना मिलने के योग बन रहे हैं। विदेश में जो बैठे हैं, काम कर रहे हैं या फिर नौकरी कर रहे हैं या फिर किसी बिजनेस व्यापार का स्टार्टअप किए हुए हैं तो उसमें अच्छा खासा लाभ देखने को मिलेगा। यानी धन को लेकर मिथुन राशि के तो चिंताएं धीरे धीरे आपकी जाती हुई नजर आएगी।
आज आप वाहन वगैरह चला रहे हैं तो हालांकि वाहन सावधानी बरतें, लेकिन नए वाहन की खरीदारी कर सकते हैं। और जो मानसिक प्रेशर या मानसिक टेंशन था काम की वजह से, उससे धीरे धीरे आपको मुक्ति मिलती हुई नजर आएगी। यानी मानसिक टेंशन से आज आपको बाहर निकलने का मौका मिलेगा, घर परिवार का सपोर्ट मिलेगा, घर परिवार की स्थितियां काफ़ी अच्छी रहेगी, एक दूसरे के साथ लगाव बना रहेगा और आपके काम पर काफ़ी ज़्यादा मदद मिल सकती है, जिम्मेदारियां वगैरह भी आपकी बढ़ सकती है। तो ये सब चीज़ें काफ़ी अच्छी रहने वाली है। आपके कॉन्फिडेंस लेवल बरकरार रख रहने की उम्मीद है और आपकी जो एनर्जी है वो एनर्जी से भरपूर रहेंगे। और जो अविवाहित हैं तो विवाह के प्रस्ताव मिल सकते हैं और वैसे भी जिनके विवाह तय हो चुके हैं उनके विवाह होते नजर आएंगे। आपके जीवन में काफ़ी अच्छा यानी कि जीवन साथी के साथ नज़दीकियाँ रहेंगी, लव लाइफ भी बहुत अच्छी रहने वाली है। तो आज के दिन मिथुन राशि के को काफ़ी अच्छा रहने वाला है। हर कार्य क्षेत्र में आपका मन लगेगा और किसी भी काम के प्रति कोई भी आप ढिलबाई ना करें। हालांकि कुछ का, कुछ कामों में, कुछ क्षेत्रों में परिवर्तन के योग बन रहे हैं और ये परिवर्तन आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। अपने धन को एक, एकत्रित करने में आज आप काफ़ी सोच विचार करेंगे। आमदनी के स्रोत बढ़ेंगे और यहाँ पर देखिए जो जितना डेली कमाता था उससे कहीं ज़्यादा आप कमाने का अवसर आपको मिलता हुआ नजर आएगा। नौकरी से संबंधित कोई खुशखबरी मिल सकती है। नौकरी अगर आपकी पहले अगर कोई समस्याएं थी तो अब नहीं आएगी। हालांकि आपको थोड़ा सा परिवर्तन देखने को मिलेगा। जो लोग नौकरी ट्राई कर रहे हैं बार बार, उन्हें सफलता मिलती हुई नजर आएगी। तो मिथुन राशि के को आज के दिन यानी कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहने वाला है नौकरी, बिजनेस, व्यापार और आपके घरेलू जीवन पर। आज आपका शुभ रंग रहेगा गुलाबी कलर और भाग साथ निभा रहा है आपका तकरीबन 85 परसेंट। तो दोस्तों ज़्यादा वीडियो को लाइक जरूर करें, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे शेयर करिए। जय शनिदेव।